जितना सोचा था उतनी उम्मीदों पर ये मूवी खरी नहीं उतर पाई। मैं बात कर रहा हूँ Sonic हेजहॉग की, जिसे डायरेक्ट किया है जेफ फॉलर ने। अरे यार, नाम तो सही ढंग से ऐसे रख लिया करो जो प्रोनाउंसिएशन में आसान हो सके। पहले तो 10 से 20 बार उसकी प्रैक्टिस करनी पड़ती है, और जब भी ये वीडियो बनाता हूँ तब भी ये गलत होता ही होता है। इसके अंदर कास्ट है James Marsden, Ben Schwartz, Jim Carrey. इससे ज़्यादा नाम नहीं ले पाऊँगा मैं क्योंकि जीप टेढ़ी होने वाली है मेरी। कहानी की बात करें तो एक जानवर है, एक एलियन है, शायद वो जानवर ही है, उसका नाम Sonic है, मुझे भी नहीं पता वो क्या है, लेकिन उसका नाम Sonic है। जो उसके वर्ल्ड में उसके पास इनक्रेडिबल पावर है, उसके वर्ल्ड में क्या उसके पास है इनक्रेडिबल पावर, तो उसके वर्ल्ड में उस जैसे जीव उसको मारना चाहते हैं या पकड़ना चाहते हैं, जो भी है, लेकिन वो उसकी पावर के पीछे पड़े हैं, इसलिए वो अपनी जान बचाने के लिए धरती पर आ जाते हैं, यानी अर्थ पर, और यहाँ पर अपनी लाइफ शुरू करते हैं। ऑब्वियसली यहीं तो पंगे होने थे। तो Sonic जब यहाँ पर धरती पे आता है तो उसका कोई फ्रेंड नहीं होता, वो अकेला होता है धरती पे। अकेला तो मैं भी हूँ यार, इस वजह से वो दुखी होता है। तो एक दिन इस दुख को जाहिर करने के लिए वो एक ग्राउंड में अपनी पावर से, गलती से पावर ग्रिड को फेल कर देता है। तो पूरी दिखाया तो ऐसा जाता है कि पूरे देश की लाइट चली जाती है या पूरे शहर की, मुझे नहीं पता, लेकिन पूरे शहर से या पूरे पूरे देश की ही चली जाती होगी, जिससे यूएस आर्मी Sonic को ढूंढने में लग जाते हैं कि किस वजह से गई है। तो उनको पता चलता है एक ऐसा एलियन है जिसकी वजह से, एक प्राणी है जिसकी वजह से ऐसा कुछ हुआ है। तो वो उस पावर को खोजने में लग जाते हैं, यानी Sonic के पीछे लग जाते हैं। और Sonic की इसमें फिर एक फ्रेंड बनता है, वो इसका हेल्प करता है, टॉम, जिसे प्ले किया James Marsden ने। तो टॉम जब इसकी हेल्प करता है तो Sonic को बचाने में, फिर Sonic चला जाता है उसे अपनी पावर दे के, जिससे टॉम की बॉडी बन जाती है और वो तेज। अबे टीटू, ये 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 क्या है, किसने किसने लिखा है ये? कोई मिल गया कि स्क्रिप्ट क्यों लिखी है यार इसमें? सॉरी, वो इतना ही था, वो उसकी हेल्प ही करता है, वो स्क्रिप्ट गलती से आ गई। तो हेल्प करने के बाद, Sonic की जान बचने के बाद, Sonic और उसका फ्रेंड और उसके फ्रेंड की गर्लफ्रेंड, ये तीनों एक साथ रह रहे होते हैं, यानी खुशी खुशी से जीवन व्यतीत करते हैं। स्टोरी में इतना दम नहीं था कि वो बांध कर रख सके। ग्राफिक्स भी मैं कहूँगा कि इतने दमदार नहीं लगे मुझे। और जो डॉक्टर Sonic को पकड़ने में लगा हुआ था, और जैसे वो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहा था, जैसे उसने ग्लव्स पहन रखा था और बार बार ऐसे ऐसे दबा रहा था, सिर्फ ऐसे, और जो भी ड्रोन थे वो बाहर निकल के आते और ऐसे करता वो ड्रोन पीछे लग जाते। कोई लॉजिक उस चीज़ में मुझे लगा नहीं। जाहिर सी बात है, ऐसी मूवी बच्चों को ध्यान में रख के बनाई जाती है तो उनके लिए ऐसी चीज़ें रखनी ज़रूरी होती हैं कि बच्चे हंस सकें। तो मुझे नहीं लगता कि उसमें भी ये कामयाब हो पाए।
मुझे वैसे Sonic की गेम बहुत पसंद थी, या पसंद है भी, अभी भी पसंद है, तो यही रीज़न था कि मुझे ये मूवी देखनी थी। लेकिन जितनी एक्सपेक्टेशन मैं लेकर इस मूवी को देखने बैठा उस पर ये खरी नहीं उतरी। ये मेरा ओपिनियन है कि मुझे मूवी कैसी लगी, मुझे पसंद नहीं आई। ज़रूरी नहीं कि हर कोई मेरी ही ओपिनियन से वो एग्री करे। ऐसा लास्ट टाइम मैंने वीडियो में देखा तो उन्होंने मुझे कहा कि यार तुझे नहीं पता। देखो, मेरा ओपिनियन अलग हो सकता है, आपका ओपिनियन डिफरेंट हो सकता है, हर कोई एक ओपिनियन से एग्री नहीं कर सकता, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अब बोलना मेरे लिए ज़रूरी हो गया कि मेरा ओपिनियन ज़रूरी नहीं कि हर कोई मेरे ओपिनियन से एग्री करे। मेरी तरफ से मैं इस मूवी को देना चाहूँगा four out of ten star. अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको कैसे लगे, मुझे भी आपका ओपिनियन जानने का मौका मिलेगा, रिस्पेक्ट करूँगा आपके ओपिनियन की। बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।